नमस्कार दोस्तों सबागत है आपका मज़राइक चैनल में तो आज के लिए में हम बात करने वाले हैं सामसुन के और यो अपडेट के बार में जिसका आप सभी कुंजज़ार था बीटा प्रोग्रम स्टार्ट हो चुका है मेरे साब से और यहां पर कुछ स्क्रिंग शॉर्स तो आपको जसा कि पता है कि recently हमने एक वीडियो बनाए था जिसमा आपको बता था कि S8 को जल्दी बीटा अपडेट मिलने वाला है audio का तो यहां पे कुछ लीक्स और रियूमर्स आये हैं और यहां पे कुछ फोटो भी लीक हो कर रहा है जिनमें T-Mobile के वर्जिन के मोबैल को जो की S8 है उन्हें Android audio का अपडेट मिला है तो चलें बात करते हैं और यूपडेट के बार में तो सबसे पहले जो यहां पे जो थोड़ी बहुत और नियुक निकल कर आई है कि Samsung की जो connect app है कुछ दो-तिन उसके apps को audio का support मिल चुका है तो यहां पे आप जैसे कि यहां पे S8 बगर उन सबी को जो Android audio का अपडेट ने भी मिलने वाला है तो यहां पर उनके लिए support आज चुका है जो आया है T-Mobile के अगर आप उसके size की बात कर रहे हैं तो जो इसका size है वो है 1.4 GB का कुछ अपडेट आया है जैसे कि आप आप फोटो में देख सकते हैं तो इस तरह के कुछ और भी features आपको देखने को मिलते हैं जैसे की notification dot हो गया यहां पर और भी आपको नए नए features देखने को मिलेंगे और अगर इसके Samsung experience के version की बात करें तो इस बार आपको आपको Samsung experience 9.0 देखने को मिल रहा है तो यह भी काफी एक अच्छी बात है कि आपको एक नए experience version देखने को मिलेगा notification dots देखने को मिलेंगे काफी सारे और भी Android OK features देखने को मिलेंगे तो इसी तरह के technological news के related और Samsung के related news के related आप हमारे चानलों को subscribe कर सकते हैं और इस notification bell icon को hit कर सकते हैं और अगर आपको इसी तरह के और भी news देखने तो आप हमने notification bell icon को पर क्लिक कर दीजिए वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए अपने सबी फ्रेंड्स का तो मैं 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 तो आपको से अगले वीडियो में कर दो कर दो कि और दो